देखो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्या करा, प्लांट टिश्यू खत्म किया। अब हम लोग क्या करेंगे, animal tissue स्टार्ट करें। animal tissue में अगर थोड़ा सा याद हो तो हम लोगों ने देखा था कितने टिश्यूज होते हैं, चार। कितने टिश्यूज हम लोग को पढ़ने हैं, चार। कौन कौन से पढ़ने हैं, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और नर्वस। ठीक है, जब हम लोग ने चैप्टर स्टार्ट किया था तो उसका एक प्यारा सा फ्लो चार्ट देखा था। ठीक है, तो इन सारे चारों टिश्यूज में, नर्वस, एपिथेलियल, कनेक्टिव, इन चारों टिश्यूज में सबसे छोटा कौन सा है, नर्वस टिश्यू। सबसे छोटा कौन सा है, नर्वस टिश्यू। तो हम लोग स्टार्ट कहाँ से करेंगे, नर्वस टिश्यू, नर्वस के बाद जाएंगे मसल टिश्यू पे, फिर कनेक्टिव टिश्यू पे और लास्टली एपिथेलियल टिश्यू पे। ठीक है, तो नर्वस टिश्यू जो रहता है इसका जो प्राइमरी यूनिट होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूरॉन। न्यूरॉन मतलब क्या होता है, नर्व सेल होता है। जब तुम सेल पढ़ रहे थे तब तुमने पढ़ा था हमारी बॉडी का जो लॉन्गेस्ट सेल होता है, जो लॉन्गेस्ट सेल होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, नर्व सेल या फिर न्यूरॉन। क्या कहते हैं, नर्व सेल या फिर न्यूरॉन। ठीक है ना, तो ये जो नर्व सेल या नर्वस टिश्यू या न्यूरॉन होता है ये प्राइमरीली कहाँ प्रेजेंट रहता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में। प्राइमरीली कहाँ प्रेजेंट रहता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में। यानी कि अगर ये ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में प्रेजेंट तो क्या बाकी बॉडी पार्ट्स में प्रेजेंट नहीं होगा? नहीं, ये रहता तो पूरे सारे की सारे बॉडी पार्ट्स में है, लेकिन ये जो टिश्यू होते हैं ये सारे मैसेजेस कहाँ से कहाँ ले जाते हैं, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से बाकी पूरे बॉडी पार्ट्स तक ले जाते हैं, या फिर बाकी पूरे बॉडी पार्ट्स से कहाँ लेकर आते हैं, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में लेकर आते हैं। तो नर्वस टिश्यू है, इसका प्राइमरी फंक्शन क्या होता है, सिग्नल्स ट्रांसमिट करना। क्या करना, सिग्नल्स ट्रांसमिट करना। अब से इन सिग्नल्स को हम लोग क्या कहेंगे, नर्व इंपल्सेस। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि नर्व इंपल्सेस क्या होते हैं, अगर हमको एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि नर्व इंपल्सेस क्या होते हैं, तो हम लोग बोलेंगे वो इलेक्ट्रिकल और केमिकल सिग्नल्स, वो इलेक्ट्रिकल और केमिकल सिग्नल्स जो हमारी बॉडी में क्या होते हैं, नर्वस टिश्यू के थ्रू ट्रांसमिट होते हैं, उन्हें हम लोग क्या कहेंगे, नर्व इंपल्सेस बोलेंगे। ठीक है, अब अगर इनका काम क्या है, नर्व इंपल्सेस ट्रांसमिट करना है, और इसकी बेसिक यूनिट क्या है, न्यूरॉन, तो ये क्या है, न्यूरॉन का डायग्राम। ठीक है ना, न्यूरॉन का ये जो आगे वाला पार्ट है, ये जो आगे वाला पार्ट है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं सेल बॉडी। सेल बॉडी के लिए अच्छा नाम होता है cyton, C Y T O N. Cell body या साइटन में अपने आप में कितने पार्ट होते हैं, तीन पार्ट होते हैं। एक न्यूक्लियस, दूसरा साइटोप्लाज्म, एक न्यूक्लियस, दूसरा क्या, साइटोप्लाज्म, और तीसरे ये छोटे छोटे small hair like branch structures जिनको हम लोग क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स। तो डेंड्राइट्स अगर पूछते हैं क्या होते हैं, तो हम लोग बोलेंगे small branch hair like structures that arise from cell body, that arise from cell body. फिर ये एक लंबा सा पतला फाइबर दिख रहा है, ये एक लंबा सा पतला जो क्या दिख रहा है हमें, फाइबर दिख रहा है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, एक्सिन। क्या कहते हैं, एक्सिन। एक्सिन क्या करता है, जितने भी नर्व इंपल्सेस अलग-अलग डायरेक्शन से डेंड्राइट कलेक्ट करते हैं उन सबको सेल बॉडी से क्या करता है, दूर ले जाता है। कहाँ दूर ले जाता है, तो हमने कहा नर्व एंडिंग तक। कहाँ ले जाता है दूर, नर्व एंडिंग तक। और नर्व एंडिंग से ये सिग्नल कहाँ जाएगा, तो हम बोलेंगे नेक्स्ट न्यूरॉन पे। नर्व एंडिंग से ये सिग्नल कहाँ जाएगा, नेक्स्ट न्यूरॉन पे। तो अगर न्यूरॉन की बात करें तो न्यूरॉन में प्राइमरीली तीन पार्ट होते हैं। पहला सेल बॉडी। सेल बॉडी में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होता है और डेंड्राइट्स होते हैं। डेंड्राइट्स अलग-अलग डायरेक्शन से नर्व इंपल्सेस कलेक्ट करके किसको देते हैं, सेकंड पार्ट को, जिसे हम लोग कहते हैं एक्सिन। एक्सिन इन सारे नर्व इंपल्सेस को सेल बॉडी से क्या करता है, दूर ले जाता है और नर्व एंडिंग के थ्रू उसको नेक्स्ट न्यूरॉन में ट्रांसमिट कर देता है। तो एक्सिन क्या होता है, लार्जेस्ट फाइबर होता है जो सेल बॉडी से निकलता है, और नर्व एंडिंग क्या करता है, नेक्स्ट न्यूरॉन तक सारे इलेक्ट्रोकेमिकल सिग्नल्स ट्रांसफर करता है। जो जंक्शन होता है किसके बीच में, नर्वस टिश्यू और मसल टिश्यू के बीच में। जो जंक्शन होता है किसके बीच में, नर्वस टिश्यू और मसल टिश्यू के बीच में, ये फंडामेंटल होता है टू ऑल ऑर्गेनिजम्स, मतलब ये हर एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होगा, ये हर एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होगा। क्यों होगा, क्योंकि मानो मुझे कोई चीज क्या लग गई, गर्म लग गई, मुझे कोई चीज क्या लग गई, गर्म लग गई, तो वो चीज गर्म है इस बात का सिग्नल मेरे ब्रेन तक जाएगा। तो स्किन में किसका कांटेक्ट रहेगा, नर्व, नर्वस टिश्यू का कांटेक्ट रहेगा, और नर्वस टिश्यू ये बहुत फास्ट कहाँ ले जाएगा, ब्रेन तक। ब्रेन क्या बोलेगा, अभी गर्म है हाथ हटा ले। जब ब्रेन बोलेगा अभी गर्म है हाथ हटा ले, तो अगेन ये चीज बहुत तेज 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 दौड़कर कहाँ आएगी, हमारे मसल टिश्यू के पास आएगी। अगर मसल टिश्यू के पास इसको आना है, यानी कि नर्वस टिश्यू और मसल टिश्यू के बीच में क्या होना चाहिए, कोई जंक्शन होना चाहिए, जहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमारे मसल को मैसेज मिलेगा कि मूवमेंट कॉज करो ताकि हम उस गर्म चीज से हमारा हाथ हटा लें। आ रही बात समझ में? तो नर्वस टिश्यू की स्पेशलाइजेशन क्या होती है, तो हम लोग बोलते हैं the cells of nervous tissue are highly specialised, the cells of nervous tissue are highly specialised of being stimulated. Being stimulated मतलब कोई चीज गर्म लग गई तो ये सेंस कर लेंगे, कोई चीज ठंडी है तो ये सेंस कर लेंगे, कोई साउंड बहुत लाउड है तो ये क्या कर लेंगे, सेंस कर लेंगे। तो ये सारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में होने वाले चेंजेस जो हमारी हम लोग स्मेल लेते हैं या जितने भी सेंस ऑर्गन है वो सारे क्या होते हैं, स्टिमुलस होते हैं। इन स्टिमुलस को क्या करते हैं, नर्वस टिश्यू के सेल्स लेते हैं, उसके बाद ट्रांसमिटिंग द स्टिमुलस, इसको बहुत तेज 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 क्या करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं, जिससे क्या होता है, रिस्पॉन्स जनरेट होता है। रिस्पॉन्स जनरेट होता है मतलब ब्रेन ने बोला हाथ हटा ले, तो ये नर्वस टिश्यू मसल, ये मैसेज नर्वस टिश्यू किसको देगा, मसल को देगा, और मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी, जिससे हमारे मूवमेंट कॉज होगा, जिससे हम लोग हाथ हटा लेंगे। तो हाथ हटाना क्या हुआ, generating a response. Is that clear?
यहाँ पर हमारा नर्वस tissue क्या होता है, खत्म। फिर आती है कहानी मसल tissue की। मसल tissue जो रहते हैं वो लॉन्ग फाइबर लाइक सेल्स होते हैं। अगर हम मसल tissue का देखें तो ये तीन तरह की मसल्स होती है, तो तीनों देखो लंबी लंबी है, लॉन्ग है, फाइबर धागे जैसी है। तो हमने कहा ये कैसे होते हैं, लॉन्ग फाइबर लाइक सेल्स होते हैं। इनका काम क्या रहता है, ये हमारी बॉडी पार्ट्स में मूवमेंट करवाने में हेल्प करते हैं। हमारे बॉडी पार्ट्स में क्या करते हैं, मूवमेंट कराने में हेल्प करते हैं। इनके अंदर एक स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन्स होते हैं जिन्हें हम लोग कहते हैं contractile proteins. Exam point of view से कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन नाम क्या है याद रखना बहुत जरूरी है कि मसल tissue में कौन से या मसल फाइबर में कौन से प्रोटीन्स होते हैं, तो हम लोग बोलेंगे क्या, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स। इनका फंक्शन क्या होता है, ये हेल्प करते हैं किस चीज में, मूवमेंट कॉज करने में, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करवाने। अब मसल्स देखा जाए तो अपने आप में कितने टाइप की होती है, तीन टाइप की। कितने टाइप की होती है, तीन। स्केलेटल मसल्स मतलब स्केलेटल समझते हो हमारी बॉडी का स्केलेटल, जो मसल्स बोन से डायरेक्ट कनेक्टेड है उन्हें हम लोग क्या बोलेंगे, स्केलेटल मसल्स। दूसरी होती है स्मूथ मसल्स जो इंटरनल बॉडी पार्ट्स में होती है, जैसे हमारी आर्टरीज में, हमारी यूरेटर्स में, हमारी वेन्स में। और तीसरी होती है कार्डियक मसल्स जो कहाँ होती है, हमारे हार्ट में। अब सुनो, अगर मुझे हाथ पैर हिलाना है तो मैं कभी भी ऐसे बिना सोचे समझे हाथ पैर हिला दूँगी क्या? नहीं, ये मेरे कंट्रोल में होती है। मेरे को किसी को मारना है तो मैं ऐसे नहीं वो गलती से अपने आप हाथ उठ गया और आपको लग गई, नहीं, ये मेरे कंट्रोल में होती है। मसल्स कौन सी होती है, वॉलेंट्री होती है, जिसको मारना होता है उसी को मारती हूँ। सेकेंड होती है इनवॉलेंट्री, ये हमारे कंट्रोल में नहीं होती। जैसे मेरी आर्टरीज कॉन्ट्रैक्ट हो रही होगी, मैं पानी पीती हूँ तो मेरी ईसोफेगस की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होती है, तो मुझसे पूछ के होती है कि अपने आप हो जाती है, अपने आप हो जाती है, यानी कि ये मेरे कंट्रोल में नहीं है। और तीसरी होती है cardiac muscle, muscles of heart. दिल धड़कने दो, व्हाट धड़कने दो, धड़केगा ही, वो रुकता है क्या, वो हमारी सुनेगा क्या, नहीं सुनेगा, वो तो इनवॉलेंट्री, वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। यही रीजन है कि वॉलेंट्री मसल्स थक जाती है। आपके हाथ पैरों की मसल्स जो वॉलेंट्री होती है वो क्या होती है, थक जाती है। लेकिन आपकी इंटरनल बॉडी पार्ट्स और आपकी हार्ट की मसल्स थकती है क्या कभी कि आज नहीं हो पाएगा, फिर तो हो ही नहीं पाएगा कभी, अगर हार्ट ने क्या बोल दिया आज नहीं हो पाएगा, यानी कि ये क्या होती है, नॉन फटीग होती है। जब तक हम लोग जिंदा हैं ये बिना थके काम करती रहती है। ठीक है, स्केलेटल मसल्स मल्टी न्यूक्लिएट होती है, यानी कि एक सेल में एक से ज्यादा न्यूक्लियस होते हैं। स्मूथ मसल्स यूनिन्यूक्लिएट होती है और कार्डियक मसल्स भी यूनिन्यूक्लिएट होती है, मतलब इनके अंदर एक ही न्यूक्लियस होता है। अगर हम लोग स्केलेटल मसल्स की बात करें तो इनका शेप कैसा होता है, लॉन्ग, ये देखो ये सिलेंडर शेप की दिख रही है, अनब्रांच, जिसमें से कोई ब्रांचेस नहीं निकल रही। ये कैसी होती है, स्पिंडल शेप, देखो ये वाला शेप, इस शेप को हम लोग क्या कहते हैं? Spindle shape. और ये लॉन्ग होती है, सिलेंड्रिकल होती है, लेकिन इनमें ब्रांचेस होती है, इसलिए हम लोगों ने कार्डियक मसल्स के लिए क्या लिखा है? लॉन्ग, सिलेंड्रिकल एंड ब्रांच्ड। ठीक है, अब अगर हम लोग स्ट्राइटेड मसल्स देखें और मतलब स्केलेटल मसल्स देखें और कार्डियक मसल देखें, तो यहाँ पर देखो एक डार्क बैंड है, फिर एक लाइट बैंड है, फिर एक डार्क बैंड है, फिर एक लाइट बैंड है, फिर एक डार्क बैंड है और एक लाइट बैंड है। सेम यहाँ पर भी देखो ऑल्टरनेट डार्क और लाइट बैंड्स है। तो ये जो alternate dark and light bands होते हैं जो मसल tissue में प्रेजेंट रहते हैं, इन्हें हम लोग कहते हैं स्ट्राइएशंस। क्या कहते हैं? स्ट्राइएशंस। इसलिए स्केलेटल मसल्स और कार्डियक मसल्स को हम लोग स्ट्राइटेड कहते हैं, क्योंकि इन पे क्या होती है? स्ट्राइएशंस होती है। स्ट्राइएशंस मतलब क्या होता है? Alternate dark and light bands. लेकिन हम लोग स्मूथ मसल्स को अनस्ट्राइटेड मसल्स बोलते हैं, क्योंकि इनमें ऐसे बैंड्स अवेलेबल नहीं होते। Is that clear? बोलो, कोई परेशानी? चलो, कनेक्टिव tissue का नाम कनेक्टिव tissue क्यों है? Because इस tissue के सेल्स क्या करते हैं, अलग-अलग बॉडी पार्ट्स को क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। इस tissue में स्पेशल बात क्या रहती है कि इस tissue के सारे सेल्स एक मैट्रिक्स में एम्बेडेड रहते हैं या धसे हुए रहते हैं। याद करो, एम्बेडेड और धसे हुए का मतलब तुमको बताया था, जैसे चोको चिप्स धसी हुई रहती है हाइड एंड सीक में, तो हाइड एंड सीक में जो बिस्किट है वो क्या है, मैट्रिक्स है, और जो चोको चिप्स है वो क्या है, सेल है। आ रही है बात समझ में, है ना? सेम मैंने तुमको टूटी फ्रूटी आइसक्रीम का भी एग्जांपल दिया था कि जो आइसक्रीम है वो मैट्रिक्स है और उसमें जो टूटी फ्रूटी डली हुई है वो क्या है, सेल है। आ रही है बात समझ में? तो आपका जो मैट्रिक्स हो सकता है वो सॉलिड भी हो सकता है, वो लिक्विड भी हो सकता है और सेमी सॉलिड भी हो सकता है। सबसे पहला कनेक्टिव tissue जो हम लोग को पढ़ना है वो क्या है, ब्लड है। वो क्या है, ब्लड। अब सुनो, जो ब्लड होता है वो क्या होता है, फ्लूइड कनेक्टिव tissue होता है। फ्लूइड मतलब लिक्विड स्टेट में होता है। इसका मैट्रिक्स का नाम क्या होता है, प्लाज्मा। इसके मैट्रिक्स का नाम क्या होता है, प्लाज्मा। एग्जाम में अगर पूछते हैं प्लाज्मा किसका बना होता है तो हम बोलेंगे वाटर का, सॉल्ट्स का और प्रोटीन का। ब्लड के अंदर तीन तरह के सेल्स होते हैं, आरबीसीज यानी कि रेड ब्लड सेल्स, डब्ल्यूबीसीज मतलब व्हाइट ब्लड सेल्स, और तीसरे कौन से होते हैं, प्लेटलेट्स। आरबीसीज रेड क्यों होते हैं? Due to a pigment known as haemoglobin. Haemoglobin का काम क्या होता है, हमारी बॉडी में अलग-अलग पार्ट को क्या पहुंचाना, ऑक्सीजन पहुंचाना। अलग-अलग पार्ट को ऑक्सीजन पहुंचाना किसका काम होता है, हीमोग्लोबिन का काम होता है। ठीक है, डब्ल्यूबीसीज का काम क्या होता है, इन्फेक्शंस के अगेंस्ट फाइट करना। डब्ल्यूबीसीज का काम क्या होता है, इन्फेक्शंस के अगेंस्ट फाइट करना। प्लेटलेट्स का काम क्या होता है, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, मतलब जब हमें कहीं लग जाती है तो बा-, बाद में पपड़ी जम जाती है। वो बेसिकली क्या करते हैं, हमारी बॉडी में से एक्सेसिव ब्लड लॉस को क्या करते हैं, प्रिवेंट करने के लिए खून को जमा देते हैं, जिसे कहते हैं क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। इसके अलावा ब्लड के दो फंक्शंस और होते हैं, एक वो ट्रांसपोर्टेशन, बस होती है, बस क्या होती है, ब्लड बस होती है, वो हर चीज ट्रांसपोर्ट करेगा, खाना, डाइजेस्टेड फूड ट्रांसपोर्ट करेगा, गैसेस ट्रांसपोर्ट करेगा, हार्मोन्स ट्रांसपोर्ट करेगा, वेस्ट प्रोडक्ट्स ट्रांसपोर्ट करेगा, वेस्ट ट्रांसपोर्ट करेगा, सारी चीजें कौन ट्रांसपोर्ट करता है? ब्लड ट्रांसपोर्ट करता है। इसके अलावा ब्लड हमारी बॉडी में नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करने में भी क्या करता है? हेल्प करता है। ब्लड के बाद जो हमें नेक्स्ट टिश्यू पढ़ना है वो पढ़ना है कौन सा? बोन। नेक्स्ट टिश्यू कौन सा पढ़ना है? बोन। बोन का जैसे ब्लड का मैट्रिक्स फ्लूइड होता था, बोन का मैट्रिक्स सॉलिड होता है, किसका बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट का। सबके मैट्रिक्स याद रखना एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, इंपॉर्टेंट है। बोन अपने आप में एक हार्ड और नॉन फ्लेक्सिबल टिश्यू है। इसके तीन फंक्शन होते हैं। कितने फंक्शन होते हैं? तीन। एक तो ये हमारी बॉडी का फ्रेमवर्क बनाता है, ढांचा बनाता है, जिसके ऊपर बाकी ऑर्गन्स क्या रहते हैं, सपोर्टेड रहते हैं। एंकर्स द मसल्स, मसल्स को होल्ड करने की क्या करता है, जगह प्रोवाइड करता है। और थर्ड, ये क्या करता है, इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या चीज है? टेंडन और लिगामेंट। एग्जाम में इन दोनों में डिफरेंसेस भी आते हैं और ये इस पे शॉर्ट नोट भी आ सकता है। डिफरेंसेस क्यों आते हैं? क्योंकि जो टेंडन रहता है वो किसको कनेक्ट करता है? मसल को बोन के साथ कनेक्ट करता है। और जो लिगामेंट रहता है ये किसको कनेक्ट करता है? बोन को बोन के साथ कनेक्ट करता है। टेंडन कंपैरेटिवली लेस फ्लेक्सिबल होता है, लिगामेंट मोर फ्लेक्सिबल होता है। टेंडन में स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है, टेंडन में स्ट्रेंथ क्या होती है? ज्यादा होती है। लिगामेंट में भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ होती है। टेंडन का जो मैट्रिक्स रहता है ये कोलेजन फाइबर्स का बना होता है। किसका बना होता है? कोलेजन फाइबर्स। इसके बाद हम लोग देखेंगे कार्टिलेज। कार्टिलेज का जो मैट्रिक्स रहता है ये किसका बना होता है? शुगर और प्रोटीन्स का। कार्टिलेज का मैट्रिक्स किसका बना होता है? शुगर और प्रोटीन्स का। कहाँ कहाँ मिलता है ये? नोस्टिप, ईयर पिन्ना और ट्रैकिया। कहाँ कहाँ मिलता है? नोस्टिप, ईयर पिन्ना और ट्रैकिया। इसके जो सेल्स रहते हैं उनमें बहुत सारी स्पेसेस होती है, इसलिए हम लोगों ने क्या बोला? White spaced cells. और जो जॉइंट्स रहते हैं जहां पर दो बोन्स क्या होती है, जुड़ती है, वहां पर ये सरफेसेस को क्या बनाता है? स्मूथ बनाता है, वहां ग्रीजिंग का काम करता है। कौन? कार्टिलेज। नेक्स्ट, कार्टिलेज के बाद जो नेक्स्ट कनेक्टिव टिश्यू पढ़ना है हमें क्या पढ़ना है? एरोलर टिश्यू पढ़ना है। क्या पढ़ना है? Areolar tissue. ये कहाँ मिलता है? मसल्स और बोन्स के बीच में। कहाँ मिलता है? मसल्स और बोन्स के बीच में। इसके अलावा बिटवीन इंटरनल ऑर्गन्स। इसके अलावा कहाँ मिलता है? Between internal organs. इसका फंक्शन, दो फंक्शन होते हैं। एक, it fills the space between different organs to keep different body system separate. मतलब क्या हुआ, भगवान को जब डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, इन सारे सिस्टम्स को क्या करना था, सेपरेट करना था, और उन्हें समझ नहीं आ रहा था क्या करें, तो उन्होंने बीच में कौन सा टिश्यू भर दिया? एरोलर टिश्यू भर दिया, ताकि ये सारे बॉडी सिस्टम्स क्या रहे, सेपरेट रहे। और एरोलर टिश्यू का दूसरा फंक्शन क्या होता है? It helps in Repair of wear and tear of the body. कुछ बॉडी पार्ट अगर क्या हो गए, कटफट गए, तो उनको रिपेयर करने का काम कौन करेगा? हमारा एरोलर tissue करेगा। लास्ट है हमारा एडिपोज tissue. एडिपोज tissue का फंक्शन कहाँ प्रेजेंट रहता है? Below skin. कहाँ प्रेजेंट रहता है? Below skin. तो ये छोटी छोटी बातें ध्यान में रखना कि बिलो स्किन कौन सा tissue प्रेजेंट रहता है, इंटरनल ऑर्गन्स के बीच में कौन सा tissue प्रेजेंट रहता है, कौन सा tissue वियर और टीयर को क्या करता है, बचाता है। ये छोटी छोटी चीजें तुम्हें क्या करनी है, याद रखनी है। एडिपोज tissue फैट ग्लोब्यूल्स का बना होता है। इसका काम भी क्या होता है? फैट को स्टोर करना। और ठंडी के टाइम पे ये इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। इंसुलेटर मतलब हमारी बॉडी के अंदर की हीट को ये बाहर जाने से रोकेगा। With this your connective tissue is over. अब animal tissue में जो लास्ट tissue बचता है वो क्या है? Epithelial tissue. तो जैसे प्लांट्स में आउटरमोस्ट लेयर जो थी वो कौन बनाता था? एपिडर्मिस बनाता था। वैसे ही एनिमल में जो हर बॉडी सिस्टम की आउटलाइन होगी वो आउटलाइन बनाने का काम कौन करेगा? एपिथेलियल tissue करेगा। ये बैरियर बनाता है सारे बॉडी सिस्टम्स को दूर दूर और सेपरेट रखने में। इसके सेल्स टाइटली पैक्ड होते हैं और एक कंटिन्यूअस लेयर बनाते हैं। कंटिन्यूअस लेयर मतलब टाइटली पैक्ड मतलब किसी भी तरह की कोई भी इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होगी। एपिथेलियम अंडरलाइंग tissue से कैसे सेपरेट रहता है? Basement membrane. किससे सेपरेट रहता है? बेसमेंट। कभी कभी एग्जाम में आता है कि बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या होता है, तो ये वो मेम्ब्रेन रहता है या ये वो सेल्स होते हैं जो एपिथेलियल tissue को दूसरे सेल्स या दूसरे ऑर्गन से क्या करते हैं, सेपरेट करके रखते हैं, ठीक है ना। एपिथेलियल फंक्शन, एपिथेलियल tissue के दो फंक्शन होते हैं, एक तो प्रोटेक्टिव, और ये बॉडी के इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में बीच में क्या करता है, आने जाने का कहानी बनाकर रखता है। अब एपिथेलियल में सबसे पहला कौन सा एपिथेलियल है? Simple squamous. कौन सा है? Simple squamous. Flat cells होते हैं, कहाँ प्रेजेंट रहते हैं? सबसे ज्यादा एपिथेलियम में। सिर्फ एक चीज इंपॉर्टेंट है और कुछ करो ना करो, ये याद रखना, सिंपल स्क्वैमस कहाँ प्रेजेंट होता है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस, कौन सा स्क्वैमस या कौन सा एपिथेलियल कहाँ प्रेजेंट होता है। तो सिंपल स्क्वैमस कहाँ प्रेजेंट रहेगा? Cells lining blood vessels, alveoli, alveoli मतलब होता है लंग्स के अंदर होने वाले एयर सैक्स जहां पर ट्रांसपोर्टेशन हो रहा हो through a semi permeable membrane. ये सेल्स कैसे होंगे? Thin and flat. इसके अलावा सिंपल स्क्वैमस कहाँ मिलता है? इसोफेगस यानी कि फूड पाइप और लाइनिंग ऑफ माउथ, क्योंकि लाइनिंग ऑफ माउथ में भी सलाइवा रिलीज होता है। फिर आता है स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस। देखो जब सिंपल स्क्वैमस की पांच छह लेयर इकट्ठी आ जाएगी, मतलब सिंपल स्क्वैमस ही बहुत सारी लेयर्स में क्या हो जाएगा, अरेंज हो जाएगा और एक मोटा tissue बना लेगा, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस बोलेंगे। उसका काम क्या होगा, प्रोटेक्ट करना। प्रेजेंट कहाँ होगा, स्किन में, और वियर और टेयर हमारी बॉडी में कटफट को वो क्या करेगा, रोकेगा।
कॉलमनार एपिथेलियम कैसे होते हैं? लॉन्ग पिलर लाइक सेल्स होते हैं। कहाँ प्रेजेंट है? इनर लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन में, और एपिथेलियल बैरियर के अक्रॉस मूवमेंट क्या करते हैं? फैसिलिटेट करते हैं। जब कॉलमनार एपिथेलियम में हेयर लाइक स्ट्रक्चर आ जाएंगे, क्या आ जाएंगे? हेयर लाइक स्ट्रक्चर, तो कॉलमनार को ये हम लोग क्या कहेंगे? Ciliated columnar. कहाँ प्रेजेंट रहते हैं? हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, हमारे विंड पाइप में, क्योंकि हमारी जो नाक में अगर चिपकी चिपकी चीज देखी हो जिसको हम लोग कहते हैं म्यूकस, तो म्यूकस को आगे पीछे बढ़ाने में कौन काम करता है? सीलिएटेड एपिथेलियम हेल्प करता है। फिर आता है क्यूबॉइडल एपिथेलियम। ये कैसे सेल्स होते हैं? क्यूब शेप के सेल्स होते हैं, किडनी ट्यूब्यूल से मिलेंगे, सलाइवरी ग्लैंड से मिलेंगे, और ये इनको मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं ताकि इधर इधर गिर ना जाए। लास्ट होता है एपिथेलियल सेल्स। कभी-कभी एपिथेलियल सेल्स के पास एक एडिशनल स्पेशलाइजेशन आ जाती है। क्या आ जाती है? एडिशनल स्पेशलाइजेशन, और वो ग्लैंड सेल्स बन जाते हैं, मतलब उनके अंदर से अलग-अलग तरीके के लिक्विड सीक्रेट होना स्टार्ट हो जाते हैं, और इसी एक टिश्यू का पोर्शन अंदर की तरफ फोल्ड हो जाता है और एक मल्टी सेलुलर ग्लैंड बना लेता है, जैसे सलाइवरी ग्लैंड, लिवर, पेनक्रियाज, ये अलग-अलग चीजें क्या करते हैं? अलग-अलग तरह के लिक्विड्स सिक्रीट करते हैं। तो इस तरह के एपिथेलियम को हम लोग क्या बोलेंगे? Glandular epithelium. With this, this chapter is over. आया समझ में? देखो, जब तुम लोग टिश्यू पढ़ना स्टार्ट करोगे तो प्राइमरी चीज क्या करनी है, इसमें छोटे-छोटे डिफरेंसेस, जैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ये सिंपल टिश्यू में डिफरेंसेस, जाइलम फ्लोएम में डिफरेंसेस, ये सारे डिफरेंसेस तुम्हें क्या करने हैं? बाय हार्ट करने हैं। इसके बाद तुम्हें क्या करनी है, कौन सी चीज कहाँ प्रेजेंट है, मतलब कौन सा टिश्यू लीफ में कौन सा टिश्यू प्रेजेंट है, स्टेम में कौन सा टिश्यू प्रेजेंट है, इनर लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन में कौन सा टिश्यू प्रेजेंट है, कौन सा टिश्यू कहाँ प्रेजेंट है, ये क्या होना चाहिए, अगेन तुमको बाय हार्ट होना चाहिए, ठीक है ना। तीसरी चीज तुम्हें क्या चीज पता होनी चाहिए, मैट्रिक्स सारे इसके और सारे टिश्यूज के क्या होने चाहिए, फंक्शंस पता होने चाहिए, ठीक है। तो अगर ये सारी चीजें कर लोगे तो तुम्हारा टिश्यू जो है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। आया समझ में? तो इसमें आईएमपी के नाम पे सिर्फ क्या है, एक तो एमसीक्यूज बहुत अच्छे से करना, दूसरी चीज क्या, सॉरी, कौन सा टिश्यू कहाँ प्रेजेंट है ये बहुत अच्छे से करना, डिफरेंसेस बहुत अच्छे से करना और फंक्शंस बहुत अच्छे से करना, that's all. इस और वो जो अलग-अलग केमिकल के नाम करें हम लोगों ने, सुब्रिन, क्यूटिन, लिग्निन, ये सारी चीजें, क्योंकि अब तुमको एमसीक्यूज आते हैं, वन मार्कर्स आते हैं, मैच the following आते हैं, उन सारों के हिसाब से ये छोटी-छोटी डिटेल्स क्या है, इंपॉर्टेंट है। लंबे आंसर्स नहीं भी करोगे तो चलेगा, लेकिन छोटी-छोटी एक्सप्लिसिट डिटेल्स क्या होनी चाहिए तुम्हें पता होनी चाहिए। इस।